नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप LiveCities देख रहे हैं और इस वक्त की बड़ी खबर, Jan Adhikaar Party के कोर कमेटी की बैठक हुई है। जी हां, पप्पू यादव की पार्टी Jan Adhikaar Party की कोर कमेटी की बैठक हुई है और इस बात पर सहमति बनी है कि मधेपुरा से अभी जो सांसद हैं पप्पू यादव, वो इस बार भी मधेपुरा के ही सीट पर चुनाव लड़ेंगे। दरअसल पिछली बार आरजेडी के टिकट पर लड़े और जीते, इस बार अपनी पार्टी बना चुके हैं, Jan Adhikaar Party से चुनाव लड़ेंगे। साथ ही साथ दूसरी सीट पूर्णिया होगी जिस पर Jan Adhikaar Party विचार कर रही है चुनाव लड़ने का। अंदर ही अंदर कुछ बातें चल रही हैं, कैंडिडेट्स तय होना बाकी है। दूसरी सीट पूर्णिया होगी। इन दो सीटों पर लड़ना लगभग तय है, लेकिन जो कंफर्म है वो ये कि मधेपुरा से पप्पू यादव चुनाव लड़ेंगे। सहमति इस बात पे बनने वाली है, इस बात पे बनने का इंतजार है कि कांग्रेस इस बात के लिए मान जाए कि मधेपुरा सीट पर कोई दूसरा कैंडिडेट फाइल ना करे। गठबंधन हो जाए वेल एंड गुड, ना भी हो तो महागठबंधन अपना कैंडिडेट ना फाइल करके पप्पू यादव को वहां पर जीतने दे, ऐसी कोई परिस्थिति बनती नजर आ सकती है आपको। हालांकि अभी किसी बात का कंफर्मेशन नहीं हुआ है, कंफर्मेशन सिर्फ इस बात का हुआ है कि मधेपुरा से सांसद पप्पू यादव एक बार फिर से मधेपुरा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं 2019 के लोकसभा का। हालांकि भीतर ही भीतर कांग्रेस से भी बात चल रही है। सांसद पप्पू यादव की पत्नी Ranjeet Ranjan कांग्रेस की बड़ी नेता हैं और लगभग उनका भी सुपौल से लड़ना तय माना जा रहा है। तो इस ओर पप्पू यादव भी कहीं कांग्रेस से सहमति बना ले। कांग्रेस को आपत्ति नहीं है, राजद से पुराने रिश्ते हैं जिनमें खटास है, लेकिन शायद राजद भी मान जाए। अगर नहीं भी मानती है तो जाप अकेले चुनाव में उतरेगी, मधेपुरा तो लड़ेगी ही लड़ेगी, पूर्णिया पर भी विचार चल रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर हमने आपको बताई। आप बने रहे LiveCities के साथ, क्योंकि बिहार से जुड़े तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आपका धन्यवाद।